बीच मैच हुए Hardik Pandya injured, ले जाना पड़ा उन्हें हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के लिए। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज आ रही है toofan sports की तरफ से। मैं आप सभी को बता दूं कि Hardik Pandya जो है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का ICC men's cricket world cup का सत्रहवां मैच था, पुणे में ये खेला जा रहा है। इसी के साथ आपको बता दूं, टॉस जीत के पहले बांग्लादेश के कैप्टन शांतो ने बल्लेबाजी का फैसला करा था। बहुत ही बेहतरीन शुरुआत मिली थी बांग्लादेश ओपनर्स के द्वारा टीम बांग्लादेश को, और उसी के दौरान पावर प्ले का नाइन्थ ओवर डालते हुए Hardik Pandya हो गए इंजर्ड। जी हां, आपको बता दूं, पहले भी Hardik Pandya 2017 में एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ बोलिंग डालते हुए थे इंजर्ड, जिसकी वजह से पूरा एक डेढ़ साल वो cricket से बाहर रहे थे और वापस बहुत ही ज्यादा स्केरी उनको इंजरी हो गई है। हुआ दरअसल ये था, बांग्लादेशी ओपनर तंजिद ने मारी थी स्ट्रेट ड्राइव और उसको रोकने के चक्कर में Hardik Pandya ने जो अपना पांव निकाला था वो उनका दरअसल मुड़ गया। उसके बाद उन्होंने कोशिश भी करी वापस गेंदबाजी डालने की, लेकिन गेंदबाजी उनसे नहीं डाली गई और हमने देखा कि उनने फील्ड छोड़ी और जितने भी फिजियोज थे वो उनके साथ ट्रीटमेंट पे लग गए। अब जो है बीसीसीआई ने ट्विटर पर एक ट्वीट डाला है कि Hardik Pandya को जो है हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है स्कैन्स के लिए, और ये बहुत ही ज्यादा डरावना सिनेरियो हो जाएगा सारे ही फैंस और indian cricket team के लिए अगर ऐसा कुछ होता है। हमने देखा है Hardik Pandya इंजरी प्रोन रहते हैं, लेकिन इस बार का उनका कमबैक बहुत ही शानदार था। बहुत समय बाद उन्होंने बोलिंग डालना स्टार्ट करा था, इंडिया के लिए एक रिलायबल बॉलर बन चुके हैं। हमने देखा है पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने विकेट्स लिए थे, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ विकेट लिया था। तो अब यही देखना होगा कि स्कैन्स में क्या रिजल्ट निकलता है और क्या ये मैच में वापस जुड़ पाएंगे Hardik Pandya, और इसी के साथ साथ जो इंजरी है वो किस हद तक इंजरी होगी Hardik Pandya को, और ऐसा कुछ होता है तो बहुत ही ज्यादा स्केरी हो जाएगा TEAM INDIA के लिए, क्योंकि Hardik Pandya जैसे ऑलराउंडर आपको हर टीम में देखने को नहीं मिलते। और इंडिया की टीम में जहां आपको दो स्पिनर खिलाने हैं, कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा जैसे स्पिनर्स, उनके बीच में ओवर्स डलवाने के लिए आपको Hardik Pandya जैसे ऑलराउंडर चाहिए, क्योंकि हमने बहुत बार देखा है शार्दुल ठाकुर जो दूसरा ऑलराउंडर खेलते हैं वो रन्स के लिए पिट जाते हैं। अब यही देखना होगा दोस्तों कि Hardik Pandya कितनी जल्दी ठीक होते हैं और आगे उनके स्कैन्स का क्या रिजल्ट रहता है। आप सबको क्या लग रहा है Hardik Pandya की इंजरी के बारे में, कमेंट्स में हमें जरूर बताएं, और इसी के साथ साथ हमारे चैनल toofan sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.